दोस्तों, हम अक्सर लिखा हुआ पाते हैं कि जो आपका है वह आपसे कोई छीन नहीं सकता और जो आपके भाग्य में नहीं है वह आपको कोई दे नहीं सकता। लेकिन दोस्तों, यह अधूरी लाइन है। इसमें आगे एक और वाक्य है, यदि ईश्वरी कृपा रहे तो नामुमकिन चीज भी संभव हो जाती है। यहां एक शब्द आ रहा है, ईश्वरीय कृपा। आइए समझते हैं कि इस शब्द से क्या तात्पर्य है। रेल दुर्घटना में अपना एक पैर खोने के बाद उस सपने को चुनना जिसमें उसी अंग की सबसे ज्यादा जरूरत थी जिसे वो खो चुकी थी। अरुणिमा सिन्हा, जिनके ऊपर मुसीबतों का पहाड़ एक के बाद एक टूट पड़ा, उसी पहाड़ को फतह करने वाली मानो जैसे श्री कृष्ण कालिया नाग के फन के ऊपर नृत्य कर रहे हों। इससे पता चलता है कि यदि आपका मन आप पर निर्भर है तो आपको अपने सपने को पूरा करने के लिए किसी पर निर्भर होने की जरूरत नहीं है, यहां तक कि अपने शरीर के अंगों पर भी नहीं। दोस्तों, असल में भाग्य जैसी कोई चीज नहीं होती। भाग्य का दूसरा नाम होता है पूर्व कर्म। एक होता है कर्म और दूसरा होता है पूर्व कर्म। आपका आज का कर्म भले ही आपके पूर्व के कर्म को मिटा ना पाए, पर उसमें संशोधन जरूर कर सकता है। आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि ईश्वरी कृपा का असल मतलब क्या है।
लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, koshish karne walon ki kabhi haar nhi hoti. नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना ना अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, koshish karne walon ki kabhi haar nhi hoti. डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। मिलते नहीं सहज ही मोती गहरे पानी में, बढ़ता दुगना उत्साह इसी हैरानी में। मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, koshish karne walon ki kabhi haar nhi hoti. असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, koshish karne walon ki kabhi haar nhi hoti. Koshish karne walon ki kabhi haar nhi hoti.